Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team and I hope कि आपकी पढ़ाई बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से चल रही होगी और काफ़ी वक्त से आप मेरी वीडियोस को बहुत मिस कर रहे थे, लेकिन आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं do as directed के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इससे पहले मैंने थ्री वीडियोस और लाए हुए थे do as directed से रिलेटेड। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाकर के देख सकते हैं। तो ये जो है do as directed के Part-4 है। So now let's start our question. Can you guess what I have in my pocket? अब इस सेंटेंस में क्या करना है, pick out the noun clause. Noun clause को पिक आउट करना है। इससे पहले हम जान लेते हैं कि क्लॉज क्या होता है। क्लॉज इट मींस उपवाक्य, इट मींस ये एक सेंटेंस ही होता है और क्लॉज के दो टाइप्स होते हैं, एक होता है इंडिपेंडेंट क्लॉज और एक होता है डिपेंडेंट क्लॉज। इंडिपेंडेंट क्लॉज या फिर मेन क्लॉज वो होता है जिसे कहने के लिए किसी दूसरे सेंटेंस की सहारे की जरूरत नहीं होती है। डिपेंडेंट क्लॉज या सबऑर्डिनेट क्लॉज वो होते हैं जिसे पूर्ण रूप से व्यक्त करने के लिए मेन क्लॉज या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉज की सहारे की जरूरत होती है। ठीक है, तो इस तरह से ये है independent clause and dependent clause. तो सेंटेंस जो होता है वो डिपेंडेंट क्लॉज, इंडिपेंडेंट क्लॉज का मिश्रण भी हो सकता है। अब बात आती है कि जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं या फिर डिपेंडेंट क्लॉज होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, यानी उसके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। तो जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होते हैं उसके थ्री टाइप्स होते हैं। एक होता है नाउन क्लॉज जो कि यहाँ पे है, एक होता है एडवर्बियल क्लॉज, एक होता है रिलेटिव या फिर एडजेक्टिव क्लॉज। ठीक है, तो यहाँ पे नाउन क्लॉज की बात हो रही है, जो नाउन की तरह काम करे उसे कहते हैं नाउन क्लॉज। जैसे यहाँ पे देखिए, can you guess, can you guess, क्या आप अनुमान लगा सकते हैं। इसे मैं बिना सहारे के कभी भी बोल सकता हूँ, किसी से भी मैं पूछ सकता हूँ, क्या तुम गेस कर सकते हो, है ना। तो ये क्या है, ये हमारा हो जाएगा मेन क्लॉज, मेन क्लॉज या फिर इंडिपेंडेंट क्लॉज। और यहाँ पे देखिए, what I have in my pocket, what I have in my pocket, कि मेरे पॉकेट में क्या है, कि मेरे पॉकेट में क्या है। इस सेंटेंस को मैं सिर्फ बोलता हूं तब मुझे ये सेंटेंस अधूरा लगता है, यानी ये डिपेंडेंट क्लॉज है या सबऑर्डिनेट क्लॉज है। अब उसके अंतर्गत कौन सा क्लॉज है, ये नाउन क्लॉज है, जो नाउन की तरह काम करे। नाउन की तरह काम करे इट मींस जो नाउन को व्यक्त करे कि मेरे पॉकेट में क्या है, पॉकेट में क्या है, पैसा है, रुपया है या कोई चीज है, है ना। तो इस तरह से ये नाउन क्लॉज है। तो आंसर यदि आप लिखेंगे एग्जाम में तो कैसे लिखेंगे, यहाँ पे आप आंसर लिखेंगे और आंसर के, आंसर के बाद आप लिखेंगे नाउन क्लॉज। क्या लिखेंगे, नाउन क्लॉज। अब नाउन क्लॉज लिखने के बाद आप जो है इस क्लॉज को लिखेंगे। नाउन क्लॉज क्या है, यहाँ पे आप लिख देंगे what I have in my pocket.
तो ये रहेगा हमारा answer, what I have in my pocket, यही है noun clause. Now let's see the next question. You know him, change the voice, voice change करना है, यानी ये जो है एक्टिव वॉइस में है, ये जो है एक्टिव वॉइस में है, you know him, तुम उसे जानते हो। अब इसे हमें क्या करना है, इसे हमें पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो याद रखिए कि एक्टिव वॉइस से यदि हम किसी भी सेंटेंस को पैसिव वॉइस में चेंज करते हैं, चाहे कोई भी टेंस रहे, कोई भी सेंटेंस रहे, चाहे इंपरेटिव सेंटेंस रहे, यदि हम एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं तो हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज करते हैं। यहाँ पे जो वर्ब है वो है नो, नो की जो सेकेंड फॉर्म है वो होती है knew and third form known. ये थ्री फॉर्म है। अब देखिए जो एक्टिव वॉइस होता है, एक्टिव वॉइस में कैसा क्रम रहता है, सब्जेक्ट, उसके बाद फिर वर्ब, उसके बाद ऑब्जेक्ट। लेकिन पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट पहले, फिर वर्ब, उसके बाद लास्ट में सब्जेक्ट को लिखते हैं। तो देखिए जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम, अ, जो है इज एम आर का यूज करते हैं। तो ऑब्जेक्ट यहाँ पे हिम है, लेकिन जैसे ही हम सब्जेक्ट की जगह पे लिखेंगे तो हिम का क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। जैसे आई का मी हो जाता है, आई सब्जेक्टिव केस और उसका ऑब्जेक्टिव केस मी। आई का मी, वी का अस, यू का यू ही रहता है, ही का हिम हो जाता है, सी का हर हो जाता है। तो इसे आप याद रखेंगे। तो यहाँ पे ये सब्जेक्ट की जगह पे आया तो हिम का क्या हो गया, ही हो गया। एंड ही, ही के साथ क्या आएगा, इज आएगा। तो इज, एम, आर का हम यूज करते हैं। तो ही, सी, इट या वन सब्जेक्ट के साथ इज का यूज करते हैं, आई के साथ हम एम का यूज करते हैं, यू, वी, दे या फिर एक से ज्यादा सब्जेक्ट हो तब हम आर का यूज करते हैं। तो ही इज, अब वर्ब की third form known, he is known. उसके बाद यू का जो सब्जेक्टिव ना ऑब्जेक्टिव केस होता है वो सेम होता है, तो यहाँ पे यू ही आ जाएगा। अब यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे बाई नहीं लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे टू। ज्यादातर हम क्या लिखते हैं, ज्यादातर केस में हम बाई का यूज करते हैं, लेकिन ये एक अपवाद है, यहाँ पे हम टू का यूज करते हैं क्योंकि यहाँ पे जो, अ, वर्ब है वो है नो और यहाँ पे नो के साथ हम टू यूज करते हैं, तो ये एक अपवाद है, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है एक्टिव से पैसिव में चेंज कर सकते हैं voice. Now let's see the next question. Children like playing football. Children जो है वो फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं, बच्चे फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं। यहाँ पे क्या करना है, add suitable question tag, question tag लगाना है। तो Question Tag से रिलेटेड मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है और उस वीडियो में मैंने एकदम डिटेल से समझाया कि Question Tag कैसे लगाए जाते हैं और कौन कौन से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। यदि आपने Question Tag की वीडियो को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जाकर के देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए चिल्ड्रन लाइक प्लेइंग फुटबॉल, इसमें सूटेबल हमें Question Tag लगाने हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो सेंटेंस है ये कौन से टेंस का है। ये प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल में हम जब Question Tag लगाते हैं तब हम डू या फिर डज का यूज करते हैं। अब किसके साथ डू का यूज करते हैं, किसके साथ डज का यूज करते हैं, तो डू का यूज जो है आई, वी, यू, दे।
एंड वन प्लस सब्जेक्ट यानी एक से ज्यादा सब्जेक्ट हो तब हम डू का यूज करते हैं, और ही सी इट या फिर एक सब्जेक्ट हो तब के केस में हम डज का यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो बच्चे हैं, चिल्ड्रन हैं, वो ढेर सारे हैं, एक बच्चा रहता तो चाइल्ड लिखते, चिल्ड्रन है यानी ढेर सारे बच्चे हैं, तो हम किसका यूज करेंगे, मैं यहीं पे लिख रहा हूँ, है ना, आप एग्जाम में क्या करेंगे, इसी को आप एज इट इज लिखेंगे, जैसा सेंटेंस लिखा चिल्ड्रन लाइक प्लेइंग फुटबॉल ऐसे लिखेंगे, फिर लिखेंगे यहाँ पे कॉमा, उसके बाद आप लिखेंगे डू और डू के साथ नॉट। शॉर्ट फॉर्म का यूज करना है। देखिए सेंटेंस यदि पॉजिटिव है तो Question Tag नेगेटिव, सेंटेंस यदि नेगेटिव है तो Question Tag पॉजिटिव लगाते हैं, डोंट। उसके बाद क्या लिखेंगे, यहाँ पे देखिए जो नाउन है, नाउन क्या है, चिल्ड्रन, तो यहाँ पे हम नाउन नहीं लिखेंगे, नाउन की जगह पे हम क्या लिखेंगे, प्रोनाउन लिखेंगे। तो यहाँ पे प्रोनाउन क्या हो जाएगा, ढेर सारे बच्चे हैं तो यहाँ पे हम लिखेंगे दे, और यहाँ पे हम लिखेंगे क्वेश्चन मार्क, यही पहचान है Question Tag की। तो इस तरह से डोंट दे। यदि कोई एक लड़का रहता या लड़की रहती तब हम उसके अकॉर्डिंग लिखते, लड़का रहता तो ही लिखते, लड़की रहती तो सी लिखते, और वैसे यहाँ पे ये डोंट नहीं रहता, डजंट हो जाता है ना। तो इस तरह से आप Question Tag लगा सकते हैं। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. The teacher said honesty is the best policy, change into indirect speech. Indirect speech ये जो है डायरेक्ट स्पीच में है, इसे इनडायरेक्ट स्पीच में हमें चेंज करना है। तो देखिए ये जो बात है honesty is the best policy, ये एक विचार है, एक नीति है। यदि कोई भी विचार है, कोई नीति है, शाश्वत सत्य है, तो उसमें हम कोई भी चेंजेस नहीं करते हैं, सिर्फ और सिर्फ दैट का यूज करके एज इट इज लिख देते हैं। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से हो जाएगा, सेम हो जाएगा, द टीचर सेड दैट बस लगाएंगे और जितने भी पंक्चुएशन मार्क्स है उसे हम रिमूव कर देंगे। The teacher said that honesty, अब यहाँ पे देखिए कैपिटल हमने लिखा हुआ था और जैसे पंक्चुएशन मार्क हटाए यहाँ पे small, honesty is the best policy, ये हमारा आंसर हो जाएगा। The teacher said that honesty is the best policy. Now let's see the next question. This is the watch, I lost it yesterday. Combine the following sentences into complex sentence with relative clause. यहाँ पे अब क्या करना है भाई, यहाँ पे देखिए दो सेंटेंस दिए हुए हैं और दोनों सेंटेंस को हमें कंबाइन करना है और कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है। किसका यूज करते हैं, रिलेटिव क्लॉज का। Relative clause it means adjective clause, adjective clause it means विशेषण वाले क्लॉज। विशेषण यानी जो विशेषता बताए, जो नाउन या फिर प्रोनाउन की विशेषता बताए। अब विशेषता या फिर उसके बारे में कोई भी अतिरिक्त जानकारी दे, उसे हम कहते हैं रिलेटिव या एडजेक्टिव क्लॉज। तो यहाँ पे देखिए the this is the watch, यहाँ पे लिख देते हैं दिस इज द वॉच।
This is the watch, उसके बाद आई लॉस्ट इट यस्टरडे। यहाँ पे देखिए यह एक घड़ी है और उसके बारे में बताया जा रहा है कि आई लॉस्ट इट यस्टरडे और इसे मैंने खो दी, यानी इसे मैंने कल खो दिया। तो यहाँ पे देखिए इसी के बारे में, घड़ी के बारे में कहा जा रहा है कि ये घड़ी है और इसे मैंने कल खो दिया। तो घड़ी के बारे में कहा जा रहा है कि घड़ी के बारे में अतिरिक्त जानकारी दी जा रही है कि इसे मैंने कल खोया था, ठीक है। तो यहाँ पे जो नाउन है, प्रोनाउन है, उसके बारे में अतिरिक्त जानकारी दी जा रही है या उसकी विशेषता बताई जाए, तब की सेंस में क्या होता है, रिलेटिव क्लॉज का हम यूज करते हैं। और रिलेटिव क्लॉज का यूज करते समय हम that, which, who, whom, where, इस तरह के वर्ड्स का हम यूज करते हैं। तो ये डिपेंड करता है सेंटेंस के ऊपर। तो यहाँ पे जो वस्तु है उसके लिए हम क्या-क्या यूज कर सकते हैं। दिस इज द वॉच, इसके लिए हम यूज कर सकते हैं विच का, विच। उसके बाद I lost, as it is लिखेंगे आई लॉस्ट, आई लॉस्ट। उसके बाद ये जो इट है इसको लिखने की जरूरत नहीं है और इसे हम डायरेक्ट लिखेंगे यस्टरडे, यस्टरडे। आप चाहें तो विच की जगह पे आप दैट भी लिख सकते हैं, ठीक है, तो दैट भी आप लिख सकते हैं, दोनों सही होगा, लेकिन विच ज़्यादा अप्रोप्रिएट लगता है क्योंकि देखिए दिस इज द वॉच, यह घड़ी है जिसे मैंने कल खोया था, ठीक है। तो इस तरह से this is the watch which I lost yesterday या फिर this is the watch that I lost yesterday, इस तरह से आप लिख सकते हैं। इस तरह से आप, अ, सेंटेंसेस को कंबाइन करके आप रिलेटिव क्लॉज का यूज करके कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बना सकते हैं। Now let's see the next question, respect your elders, change the voice. यहाँ पे वॉइस चेंज करना है और ये जो सेंटेंस है ये किस टाइप का सेंटेंस है, ये एक इंपरेटिव सेंटेंस है और इंपरेटिव सेंटेंस में हम किसका यूज करते हैं, इंपरेटिव सेंटेंस में यदि हम वॉइस चेंज करते हैं तो पैसिव वॉइस में हम लेट का यूज करते हैं। तो हमारा जो स्ट्रक्चर हो जाता है वो इस तरह से होता है, let plus object plus be plus verb की थर्ड फॉर्म। इसी स्ट्रक्चर को आपको फॉलो करना है। देखिए यहाँ पे ये है वर्ब और ये क्या है, ये है हमारा ऑब्जेक्ट, वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, क्योंकि इंपरेटिव सेंटेंस है। अपने बड़ों का सम्मान करो, इसी को क्या बोलोगे, अपने बड़ों का सम्मान किया जाए, ठीक है। जैसे राजा महाराजा बोलते थे ना, इसे फांसी पे लटका दो, ऐसा नहीं बोलते थे, वो कैसे बोलते थे, इसे फांसी पे लटका दिया जाए। तो ये होता था, यही है active voice and passive voice, ठीक है। तो यही है बोलने का जो सेंस होता है वही बस चेंज हो जाता है, लेकिन जो अर्थ है वो वही होता है। तो यहाँ पे, अ, लेट का हम यूज करेंगे, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, लेट। उसके बाद ऑब्जेक्ट लिखेंगे, तो ऑब्जेक्ट क्या है, let your elders, let your elders. उसके बाद क्या लिखेंगे, ये देखिए बी लिखेंगे, बी। उसके बाद respect, respected, respected, third form respected, तो यहाँ पे हम लिखेंगे रिस्पेक्टेड, ठीक है। तो इस तरह से आप वॉइस चेंज कर सकते हैं, let your elders be respected. Now let's see the next question, She is very proud, she will not beg for her livelihood. Use too to, too to का यूज करना है। देखिए शी इज वेरी, वेरी की जगह पे हम लिखते हैं टू और उसके बाद दैट, सॉरी यहाँ पे टू लिखना है, एक और टू है, ठीक है। तो वेरी की जगह पे हम लिखेंगे टू, उसके बाद फिर से टू लिखने के बाद यहाँ पे देखिए दूस-, दूसरा जो सेंटेंस है, दूसरा सेंटेंस का वर्ब कहाँ पे है, वर्ब यहाँ पे है बेग, बेग मीन्स भीख मांगना, तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे इसके जस्ट पहले। तो देखिए इसको मैं एज इट इज लिखूंगा, दो जगह पे आप याद रखेंगे, she is, she is, very की जगह पे क्या लिखना है, शुरू सेंटेंस में टू लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा शी इज, वेरी की जगह पे टू, टू, उसके बाद जो प्राउड है उसको लिखेंगे प्राउड, उसके बाद फिर नेक्स्ट सेंटेंस में देखना है वर्ब कहाँ पे है, वर्ब यहाँ पे बेग है वर्ब। अब इसके जस्ट पहले हम लिखेंगे इस टू को, ये वाला टू, तो यहाँ पे लिखेंगे टू, उसके बाद बेग लिखेंगे वर्ब को, बेग, उसके बाद जो है उसको एज इट इज लिख देंगे बेग फॉर हर, उसके बाद हो जाएगा लाइवलीहुड। ये हो जाएगा हमारा answer, she is too proud to beg for her livelihood. Now let's see the next question. As soon as he closed his eyes, the telephone rang. Rewrite using no sooner than in place of as soon as. As soon as की जगह पे no sooner than का यूज करना है। इस सेंटेंस में देखिए, इस सेंटेंस में क्या कहा जा रहा है, इस सेंटेंस में ये कहा जा रहा है कि जैसे ही उसने अपने आंखें बंद की टेलीफोन बजा। अभी जो हिंदी में जो सेंटेंस है ना उसका मीनिंग सेम ही रहता है, चाहे हम एज सुन एज का यूज करें चाहे नो सुनर देन का यूज करें, ठीक है। तो इसका यूज यदि हम करते हैं एज सुन एज की जगह पे नो सुनर देन का, तो हमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना होता है। सबसे पहली चीज़ क्या है, सबसे पहली चीज़ ये है कि ये जो सेंटेंस है ये कौन से टेंस का सेंटेंस है। तो ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, जैसे ही उसने अपने आंखें बंद की, as soon as he closed his eyes, it means ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। कौन सा टेंस है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम किसका यूज करते हैं, हेल्पिंग वर्ब की यदि, वर्ब की यदि हम बात करें तो डीड का यूज करते हैं। पास्ट परफेक्ट टेंस में हम हैड का यूज करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, डू या फिर डज का यूज करते हैं। तो इन चीजों को आपको याद रखनी है। तो ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। तो यहाँ पे हम डीड का यूज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जब हम लिखते हैं एज सुन एज की जगह पे नो सुनर, तो कैसे लिखेंगे, तो एज सुन एज को हम रिमूव कर देंगे, इसकी जगह पे हम क्या लिखेंगे, सिर्फ लिखेंगे नो सुनर। पहले लिखेंगे नो सुनर, तो ये हो गया हमारा नो सुनर। और नो सुनर के बाद हम लिखते हैं हेल्पिंग वर्ब। अब जो हेल्पिंग वर्ब है वो कौन सी आएगी, डीड आएगी या हैड या फिर डू या डज। तो ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो हम किसका यूज करेंगे, डीड का यूज करेंगे। तो नो सुनर डीड।
उसके बाद क्या लिखेंगे, इसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है हमारा यहाँ पे ही, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ही, नो सुनर did he. उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब। वर्ब क्या है, क्लोज्ड। क्लोज्ड जो है ये वर्ब की कौन सी फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पे हो जाएगा क्लोज। यदि पास्ट परफेक्ट टेंस की बात रहती तो हम वर्ब की थर्ड फॉर्म लिखते, यदि प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात रहती तो हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखते। ठीक है, तो no sooner did he close, उसके बाद जो आगे का है एज इट इज लिखेंगे डिड, उसके बाद क्लोज के बाद क्या लिखेंगे, his eyes. तो ये हो गया आईज। उसके बाद देखिए यहाँ पे कॉमा है, कॉमा की जगह पे क्या लिखना है, कॉमा की जगह पे हमें लिखना है then, यानी यहाँ पे हमें कॉमा लिखने की कोई जरूरत नहीं है, कॉमा की ही जगह पे हम लिखेंगे then, और आगे का जो जो भी पार्ट्स है, वर्ड्स है, उसको हम एज इट इज लिख देते हैं। तो एज इट इज क्या लिखेंगे, देन द टेलीफोन रैंग। तो यहाँ पे हम एज इट इज लिख देंगे। तो ये हो गया हमारा sentence, no sooner did he close his eyes than the telephone rang. तो इस तरह से आप लिख सकते हैं और ये काफी आसान है। नो सुनर देन का यूज आता ही है एज सुन एज की जगह पे। आपको याद रखनी यही चीज है कि ये कौन से टेंस का सेंटेंस है और उसके बाद आप एज सुन एज की जगह पे नो सुनर देन का यूज कर सकते हैं। एज सुन एज में यहाँ पे आपको कॉमा लगाना होता है, लेकिन नो सुनर देन के यूज में आपको कॉमा नहीं लगाना है। ठीक है, तो आई होप कि आप समझ गए एज सुन एज की जगह पे नो सुनर देन का यूज हम कैसे कर सकते हैं। Now let's see the next question. Our next question is swimming is the best exercise, pick out the non finite verb. यहाँ पे नॉन फाइनाइट वर्ब को पिक आउट करना है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि finite verb and non finite verb होते क्या हैं। तो किसी भी सेंटेंस में सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यदि कोई वर्ब है और वो जो वर्ब है वो सब्जेक्ट के टेंस, सब्जेक्ट के नंबर, सब्जेक्ट के पर्सन के अकॉर्डिंग यदि वो चेंज हो रहा है या चेंज हो रही है तो वो कौन सी वर्ब है, वो है फाइनाइट वर्ब। यदि किसी भी सेंटेंस में यदि कोई वर्ब सब्जेक्ट के टेंस, सब्जेक्ट के नंबर, सब्जेक्ट के पर्सन के अकॉर्डिंग चेंज नहीं हो रही है, चेंज नहीं हो रही है, तो वो कौन सी वर्ब है, नॉन फाइनाइट वर्ब है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए swimming is the best exercise, swimming क्या है, बेस्ट एक्सरसाइज है। अब यदि मैं इसका टेंस चेंज करता हूं, क्या चेंज करता हूं, टेंस चेंज करके देखता हूं, तो ये क्या हो जाएगा, स्विमिंग, स्विमिंग। अब ये जैसे मैं टेंस चेंज किया, यानी मैं इसको यदि पास्ट टेंस में लिखूं तो क्या हो जाएगा, swimming was the Best exercise, best exercise. तो इस तरह से आप देखिए कि यदि मैं टेंस चेंज करता हूं तो ये जो इज है वो क्या हो गई, वाज हो गई, और जो स्विमिंग है वो चेंज नहीं हो रही है। इट मीन्स आप समझ जाएंगे कि कौन सी फाइनाइट वर्ब है एंड कौन सी नॉन फाइनाइट वर्ब है। तो जो स्विमिंग है वो चेंज नहीं हो रही है, इट मीन्स ये है हमारा आंसर, यानी हमारा आंसर ये होगा स्विमिंग। और जो इज है ये कौन सी वर्ब है, फाइनाइट वर्ब है। एक एग्जांपल और देख लेते हैं और उसमें एकदम और क्लियर हो जाएगा कि हम कैसे पहचान सकते हैं finite verb and non finite verb को। जैसे यहाँ पे देखिए, he likes, he likes to play, he likes to play. इस सेंटेंस में देखिए कितने वर्ब है, इस सेंटेंस में दो वर्ब है। कौन कौन से वर्ब है, लाइक पसंद करना, प्ले मीन्स खेलना, उसे खेलना पसंद है या वह खेलना पसंद करता है। तो यहाँ पे देखिए ये दो वर्ब है। अब दोनों वर्ब में हमें पहचानना है कि कौन सी वर्ब फाइनाइट वर्ब है और कौन सी वर्ब नॉन फाइनाइट वर्ब है। तो कैसे पहचानेंगे, अब इसके हम टेंस चेंज करके देखते हैं। टेंस यदि हम चेंज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ही लाइक्ड टू प्ले। अब यदि मैं इसका क्या चेंज करके देखता हूं, अब मैं इसका नंबर चेंज करके देखता हूं। ही की जगह पे मैं ही एंड सी, यानी मैं दो लोगों को लिख रहा हूं, है ना, ही एंड सी, नंबर मैंने चेंज कर दिया, यानी दो लोगों को शामिल कर दिया। He and she are, sorry यहाँ पे क्या हो जाएगा, ही एंड सी, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, लाइक टू प्ले। तो यहाँ पे देखिए ही एंड सी दो सब्जेक्ट है, यानी नंबर चेंज किया मैंने, तो क्या हो गया, लाइक टू प्ले। यदि मैं इसका पर्सन चेंज करता हूं, ही के जगह पे यदि मैं आई लिखता हूं तो ये क्या हो जाएगा, आई लाइक टू प्ले। तो यहाँ पे इन सेंटेंसेस में आप देख सकते हैं कि यदि मैं टेंस चेंज करता हूं, टेंस चेंज करता हूं, यदि मैं नंबर चेंज करता हूं, यदि मैं पर्सन चेंज करता हूं, फर्स्ट पर्सन से सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन जो भी है, है ना, जो थर्ड पर्सन है उनको फर्स्ट में, फर्स्ट को सेकंड में, थर्ड में, तो इन तीनों में से, इन तीनों में से यदि मैं किसी भी चीज़ को यदि चेंज करता हूं, यदि वो चेंज हो रही है, यदि वो वर्ब चेंज हो रही है, तो वो कौन सी वर्ब है, वो है फाइनाइट वर्ब। और वो यदि, यदि कोई वर्ब चेंज नहीं हो रही है तो वो है नॉन फाइनाइट वर्ब। तो यहाँ पे आप एक चीज़ गौर किए होंगे कि एक वर्ब है, दो वर्ब है, अब दोनों वर्ब में देखिए जो लाइक है या लाइक्स है, जो भी है लाइक्स है, देखिए लाइक्स है, और यदि मैंने टेंस चेंज किया तो ये लाइक्ड हो गई।
और यदि मैंने नंबर चेंज किया तो ये लाइक हो गई, यदि मैं पर्सन चेंज किया तो फिर ये लाइक हो गई। इट मीन्स ये चेंज होती जा रही है। लेकिन एक वर्ब को देखिए, प्ले को, प्ले यहाँ पे भी प्ले, यहाँ पे भी प्ले और यहाँ पे भी प्ले है। इट मीन्स यदि वो चेंज नहीं हो रही है, चाहे हम टेंस चेंज करें, चाहे हम नंबर चेंज करें, चाहे पर्सन चेंज करें, कुछ भी चेंज करें, यदि वो चेंज नहीं हो रही है तो वो वर्ब कहलाएगी नॉन फाइनाइट वर्ब, और यदि वो चेंज हो रही है तो वो कहलाएगी फाइनाइट वर्ब। तो आई होप कि आप समझ गए finite verb and nine non finite verb को हम कैसे पहचान सकते हैं। Now let's see the next question, and our next question is my father goes to office by car. यहाँ पे क्या करना है, frame a question using where. Where का यूज करके हमें इसको क्वेश्चन वाला सेंटेंस बनाना है। तो यहाँ पे देखिए, my father goes to office by car, मेरे जो पापा है वो कार, कार से ऑफिस जाते हैं। मेरे पापा कार से कहाँ जाते हैं, ऑफिस जाते हैं। तो वेयर का मतलब क्या होता है, कहाँ। अब कहाँ, कहाँ का आंसर क्या मिलेगा, ऑफिस। तो ये जो ऑफिस है इसको हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे, और ऑफिस के, ऑफिस के साथ एक प्रेपोजिशन है टू, इसे भी हम रिमूव करेंगे। तो इस तरह से हम क्या बनाएंगे, क्वेश्चन वाले सेंटेंस बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें देखना है कि ये कौन से टेंस का सेंटेंस है। तो कौन से टेंस का सेंटेंस है, my father goes by car, मेरे जो फादर है वो कार से ऑफिस जाते हैं, या मेरे फादर जो है वो कार से जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे गोज, इट मीन्स ये प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल का सेंटेंस है, और प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट सिंपल टेंस में यदि हम इंटरोगेटिव या नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तब किसका यूज करते हैं, डू और डज का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, डू और डज का यूज। अब डू का यूज किसके साथ करते हैं, तो डू का use I, we, you, they and one plus subject, यानी एक से ज्यादा सब्जेक्ट के साथ हम डू का यूज करते हैं। डज का यूज किसके साथ करते हैं, तो डज का यूज हम ही, सी, इट और वन सब्जेक्ट के साथ हम डज का यूज करते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, सबसे शुरू में लिखेंगे वेयर, वेयर, उसके बाद हम क्या लिखेंगे, हेल्पिंग वर्ब। हेल्पिंग वर्ब कौन सी आएगी, डू आएगी या फिर डज आएगी। तो यहाँ पे आएगी डज। क्यों आएगी, क्योंकि my father यानी एक पर्सन है, वन सब्जेक्ट है, इसलिए यहाँ पे डज आएगी। तो वेयर डज, उसके बाद हम लिखेंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, my father. Where does my father, उसके बाद वर्ब, वर्ब में गोज लिखा हुआ है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, गो लिखेंगे, क्योंकि इंटरोगेटिव सेंटेंस में या नेगेटिव सेंटेंस में यदि हम जैसे डू डज का यूज करते हैं तो हम वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म लिखते हैं, उसमें एस या फिर एस को नहीं लिखते हैं, उसको रिमूव कर देते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा गो। उसके बाद टू ऑफिस को हम रिमूव कर देंगे क्योंकि हमने वेयर लिखा हुआ है, उसके बाद हम क्या लिखेंगे, बाय कार। तो ये इस तरह से हो जाएगा बाय कार, और क्वेश्चन वाला है तो क्वेश्चन मार्क यहाँ पे लगा देंगे। Where does my father go by car, it means मेरे जो फादर है, मेरे जो पापा है, वो कार से कहाँ जाते हैं। तो इस तरह से आप क्वेश्चन वाले सेंटेंस बना सकते हैं। इस तरह से ढेर सारे जितने भी क्वेश्चंस डू एज डायरेक्टेड के आएंगे आपके एग्जाम में, उन क्वेश्चंस को आप बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। कोई कठिन काम नहीं है, बहुत ही इजी है। बस आप अपना कॉन्फिडेंस लेवल आप हमेशा बना करके चलिए, हिम्मत मत हारिए, क्योंकि हिम्मत करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हमेशा जीत ही होती है। इसलिए कोशिश करते रहिए, ठीक है, कोशिश करने में कमी मत करिए, क्योंकि मैं आपके साथ हूँ, अभीप्सा टीम आपके साथ है और लगातार अभीप्सा टीम आपके लिए ढेर सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस देते जा रहे हैं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आओ, ताकि हमें भी प्राउड फील हो कि हमारे द्वारा जितने भी दिए गए स्टडी मटेरियल्स है, उन स्टडी मटेरियल्स का यूज़ करके आपने अच्छे अंक प्राप्त किए हैं। और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।